भारत का किसान समरध, सशक्त और आत्म निर्भर बने और भारतिय कृशी आधुनिक और लाबकारी हो। इस लक्ष के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रित्व में पिछले आठ नौ वर्षों में समग्र और अथक प्रयास किये गए हैं। प्रधानमंत्री जी के संकल्प बद्ध नेत्रित्व में बीज से बाजार तक, विट्टी से लेकर सिंचाई तक, खाद से लेकर फसल वीमा तक, खेती के हर स्तर पर हमारे महनती किसान भाई बेहनों के हितों को सुनिश्चित करने के लिए निरनायक कदम उठाए गए हैं। हाल के वर्षों में हमारे अन्दाता के द्वारा रिकॉर्ड खाद्यान और बागवानी उत्पादन देश में खेती की लगातार बदलती तस्वीर को दर्शाता है। किसानों की खेती से जुड़ी छोटी-छोटी जरूरतों को पूरा करने की ऐसी ही एक एहम पहल है। जब बीज लेने का समय होता है तो भी ये मदद किसान तक पहुच जाती है। पी-एम किसान निधी ने उनकी बहुत बड़ी चुनता को कम कर दिया है। कोई बिचोलिया नहीं, कोई कटकी कमपनी नहीं, सीधा-सीधा मेरे किसान के खाते बेपासा चला जाता है। दुनिया की सबसे बड़ी डाइरेक्ट बेनेफिट ट्रांसफर योजनाओं में से एक पी-एम किसान सम्मान निधी की सराहना अंतर राष्ट्रिय मुद्राकोश जैसी वैश्विक संस्थानों ने भी की है। डिजिटल प्रणाली के जर्ये किसानों की पहचान से लेकर उनके खाते में रुपए बेजने का काम सफलता पूर्वत और पारदर्शी तरीके से किया जा रहा है। किसान साथी ओनलाइन के साथ साथ, कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर भी पी एम किसान योजना से जुड़ सकते हैं। योजना से जुड़ी कोई भी जानकारी पी एम किसान वेब पोर्टल या पी एम किसान मोबाइल एप से हासिल की जा सकती है। और किसी भी समस्या के समाधान के लिए हेलप लाइन नंबर 155-261 की मदल ली जा सकती है। चार साल से लगातार चल रही इस किसान सम्मान यात्रा को आगे बढ़ाते हुए। किसान हितों को समर्पित प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी द्वारा आज बी एम किसान की 13 वी किष्ट के रूप में 8 करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 16,000 करोड रुपए से अधिक की सम्मान राशी को डायरेक्ट ट्रांसफर कर दिया गया है। सम्रिध देश सशक्त किसान आत्म निर्भर भारत की पहचान